कैसे हो? मैं हूं आपका मेंटर संजीव मजोत्रा और आज हम जो टॉपिक लेके आए हैं वो है COLLIGATIVE PROPERTIES का की थर्ड COLLIGATIVE PROPERTY। और वो COLLIGATIVE PROPERTY कौन सी है? Depression in DEPRESSION IN FREEZINGPOINT। हमने अपने पिछले लेक्चर में क्या किया था? ELEVATION IN BOILING POINT। तो आज हम जो COLLIGATIVE PROPERTY डिस्कस करने वाले हैं वो क्या है? DEPRESSION IN FREEZINGPOINT। FREEZINGPOINT का कम हो जाना। कब कम हो जाना? जब उसमें हम कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डालेंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। होता क्या है कि जब हम किसी सॉल्वेंट में सॉल्वेंट में कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डालते हैं, क्या डालते हैं? नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट। जैसे नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाला तो Vapour PRESSURE क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। Vapour PRESSURE क्या हो जाएंगे? कम। ठीक है, तो SOLUTION का Vapour PRESSURE क्या हो जाएगा? SOLUTION का Vapour PRESSURE, क्योंकि SOLUTION बन गया ना, सॉल्वेंट प्लस सॉल्यूट मिलके SOLUTION बन गया। SOLUTION का Vapour PRESSURE कम हो गया। SOLUTION का अगर Vapour PRESSURE कम हो गया तो वो चीज FREEZINGPOINT भी क्या हो जाएगा उसका? FREEZINGPOINT क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। अब FREEZINGPOINT क्या होता है इसके बारे में हम बात करेंगे। पहले हम देखते हैं इसे ग्राफिकली। इधर क्या लेंगे? Vapour PRESSURE। इधर क्या लेंगे हम? टेम्परेचर, केल्विन में लेना है। अब ये ग्राफ मैंने सॉल्वेंट का बनाया इस तरीके से, और ये क्या है? लिक्विड, लिक्विड, ये क्या है? लिक्विड का, लिक्विड क्या है? सॉल्वेंट, मान लो ए या बी ले लो। अब उस सॉल्वेंट में मैंने क्या डाला? सॉल्यूट डाल दिया, वो भी नॉन वोलेटाइल। अब नॉन वोलेटाइल क्या करेगा? Vapour PRESSURE कम कर देगा ना। हमें पता ही है जैसे ही नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डालो Vapour PRESSURE क्या हो जाता है? कम हो जाता है। तो SOLUTION, जो SOLUTION का ग्राफ आएगा वो क्या आएगा? नीचे आएगा, यहाँ पे, यहाँ पे आएगा, जैसे हमने पिछले, पिछले में भी किया था ELEVATION IN BOILING POINT में। तो ये क्या हमारा SOLUTION, ये भी क्या एक लिक्विड ही है पर क्या है? SOLUTION है। तो ये क्या है? सी और डी। तो अब हम बात करें कि अगर सॉलिड, हमारे पास सॉलिड फेज है, उसका ग्राफ इस तरीके से जाएगा।
ये क्या हमारा सॉल्वेंट कौन सा? सॉलिड, सॉलिड। और ये पॉइंट, ये वाला पॉइंट, ये क्या है? इसे क्या बोलते हैं? टी एफ नॉट। क्या टी एफ नॉट क्या मतलब? ये पॉइंट क्या है? जब वेप, एक्चुअल में बात किसकी की हमने? FREEZINGPOINT की। ये कौन सा टी, टी नॉट एफ क्या है? FREEZINGPOINT। तो FREEZINGPOINT क्या कहता है फिर? FREEZINGPOINT कहता है कि वो टेम्परेचर, वो टेम्परेचर जब, जब Vapour Pressure, इस टेम्परेचर पे Vapour Pressure liquid phase और सॉलिड फेस का सेम हो जाए, किसी टेम्परेचर पे Vapour Pressure, ये वाला Vapour Pressure liquid phase और सॉलिड फेस का सेम हो जाए, उस पॉइंट को, उस टेम्परेचर को हम क्या बोलते हैं? FREEZINGPOINT। क्या बोलते हैं? FREEZINGPOINT। FREEZINGPOINT कौन सा टेम्परेचर है? जब, जब क्या हो कि Vapour Pressure किसका? सॉलिड फेस, सॉरी ये वाला लिक्विड फेस, चाहे वो सॉल्वेंट हो चाहे कोई सॉल्यूशन हो, लिक्विड फेस और सॉलिड फेस, क्योंकि सॉलिड के भी कुछ वेपर्स बनते हैं सब्लिमेशन के, के कारण। लिक्विड फेस और सॉलिड फेस का Vapour Pressure क्या हो जाए? सेम हो जाए, उस टेम्परेचर को हम बोलते हैं FREEZINGPOINT। अब ये टी नॉट एफ क्यों लिखा? ये FREEZINGPOINT किसका था? सॉल्वेंट का, प्योर सॉल्वेंट का। तभी हमने क्या लिखा? टी एफ नॉट। बता देता हूं मैं कि क्या है। It is the temperature at which Vapour Pressure of liquid state becomes liquid state becomes equal to the solid state at equilibrium, या फिर solid and liquid forms of substances have the same Vapour Pressure. ठीक है, सॉलिड लिक्विड फॉर्म किसी सब्सटेंसेस की जब उनका क्या है Vapour Pressure क्या हो, सेम हो, उस टेम्परेचर को हम क्या बोलते हैं? FREEZINGPOINT। अब मैंने क्या कहा, मैंने क्या कहा कि सॉल्यूशन, सॉल्यूशन का Vapour Pressure आगे आपको पता कम हो गया। क्यों कम हुआ? क्योंकि उसमें हमने क्या डाल दिया था? नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट। अब नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को जैसे डाला तो क्या बन गया? सॉल्यूशन बन गया। सॉल्यूशन का Vapour Pressure नीचे आ गया, ये नीचे आ गया। अब इसको देखते हैं कि इसका जो FREEZINGPOINT है वो कहां पे आता है। इसका FREEZINGPOINT कब आएगा? जब इसको सॉलिड फॉर्म्स के साथ, सॉलिड स्टेट के साथ मैच करेंगे। यहां पे ड्रॉ करेंगे, यहां पे इस तरीके से इसे एक्सटेंड करिए और ये कहां पे मिल रहा है आके यहां पे कट किया इस जगह पे। इस टेम्परेचर को, ये किसका टेम्परेचर आ गया? टी एफ। ये किसका आया? सॉल्यूशन का आया। तो क्या हुआ? बॉइलिंग पॉइंट कम हो गया, सॉरी बॉइलिंग पॉइंट कह रहा हूं, FREEZINGPOINT कम हो गया। मान लो यहां पे अगर फोर होता तो इधर टू है, मतलब पीछे को आ रहे हैं ना। यहां पे मान लो चार होता, यहां पे टू होता, तो FREEZINGPOINT क्या हो रहा है? चार से दो आ रहा है। FREEZINGPOINT कम हो गया। कब कम हुआ? जब हमने इसमें नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड किया। तो ठीक है, तो ये क्या है? टी एफ क्या है? टी एफ क्या है? FREEZINGPOINT of solution. तो ये क्या है? FREEZINGPOINT of solvent. अब ये क्या था? Delta T F, that is DEPRESSION IN FREEZINGPOINT. Delta T F क्या है? डेल्टा टी एफ क्या है? यहां पे मिटाता हूं, यहां पे दिखता हूं मैं। डेल्टा टी एफ क्या है? DEPRESSION IN FREEZINGPOINT, ठीक है, that is T F naught minus T F, इसे बोलते हैं DEPRESSION IN FREEZINGPOINT. FREEZINGPOINT कब कम हुआ? जब उसमें नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर दिया, ठीक है। अब सेम वैसे ही करेंगे जैसे हमने एलिवेशन बॉइलिंग पॉइंट में किया था, ठीक है। क्या देखा गया? Delta T F is directly proportional to molality. Same वैसे मोलैलिटी, मोलैलिटी कैसे निकालते हैं? Number of moles of solute, बार बार मैं लिख रहा हूं, weight of solvent in grams multiply by one thousand. N कैसे, नंबर ऑफ मोल्स कैसे निकालते हैं? मास ऑफ, या वेट लिख लो, weight of solute upon molar mass. ये चीज याद रखनी है सॉल्यूट की। अब, अब मोलैलिटी किस पे? नंबर ऑफ मोल्स पे। इसका मतलब डेल्टा टी एफ तो COLLIGATIVE PROPERTY है ही है। क्यों? क्योंकि डेल्टा टी एफ किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? मोलैलिटी के। मोलैलिटी किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? नंबर ऑफ मोल्स के। तो COLLIGATIVE PROPERTY तो यही कहती है कि COLLIGATIVE PROPERTIES वो होती है जो किस पे, किस पे डिपेंड करती है? नंबर ऑफ मोल्स पे। मोल्स पे डिपेंड करती है, नेचर पे डिपेंड नहीं करेंगी। तो ठीक है, तो ये नंबर ऑफ मोल्स पे डिपेंड कर रही है। तो इसको अगर हटाएं यहां पे, तो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट जब अगर लगाएंगे तो ये क्या आएगा? के एफ एम। के एफ क्या है? Depression, molar depression constant. ये क्या है? Molar depression constant. Water के लिए इसकी वैल्यू अप्रोक्सीमेटली 1.8 के करीब होती है, इथेनॉल की 1.99, इस तरह की इसकी, इसकी जो वैल्यूज होती हैं वो दी होती हैं आपको। तो डेल्टा टी एफ के एफ के कब इक्वल होगा? जब मोलैलिटी क्या कर दी जाएगी? One, M is equal to one, molality one होगी तो डेल्टा टी एफ किसके इक्वल आ जाएगा? के एफ के इक्वल। जैसे हमने वहां पे, अ, एलिवेशन एंड बॉइलिंग पॉइंट पे हमने यूनिट्स निकाले थे, वैसे हम यहाँ पे भी तो यूनिट्स निकाल सकते हैं। हमें पता ही है, अ, टेम्परेचर है तो केल्विन, के एफ के निकालने हैं, मोलैलिटी, मोलैलिटी क्या होती है? Number of moles, moles upon weight. Weight किस में लेना है? हमने केजी में ले लेना है, या केजी या ग्राम्स में लेते हैं, पर यहाँ पे चलो केजी लिया हमने, तो फिर क्या आ गया, ये इधर चला गया केल्विन किलोग्राम पर मोल के आगे हमारे के एफ के यूनिट्स आ गए। ये क्या है? मोलर डिप्रेशन कांस्टेंट, इसे और नाम देते हैं, इसे और भी बोल देते हैं क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। ठीक है, ये हम अलग-अलग इनको नाम दे देते हैं। तो अब हमें पता चल गया कि DEPRESSION IN FREEZINGPOINT COLLIGATIVE PROPERTY है। क्यों प्रॉपर्टी है? क्योंकि DEPRESSION IN FREEZINGPOINT जो है वो किस पे डिपेंड करता है? मोलैलिटी पे, मोलैलिटी पे, और मोलैलिटी किस पे डिपेंड करती है? नंबर ऑफ मोल्स पे। तो COLLIGATIVE PROPERTY तो यही बोलती है। तो <clears throat> अब हम जैसे हमने एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट के मोल का मोलर मास निकाला था सॉल्यूट का by using elevation in boiling point, अब by using DEPRESSION IN FREEZINGPOINT हम क्या निकालेंगे? एमबी निकालेंगे, that is the molar mass of solute. ठीक है, अगर आपने वो देखा होगा तो आपको ये आसानी से आज समझ आने वाला है जो एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट था। ठीक है, चलिए अब निकालते हैं मोलर मास। मैं कहता हूं जैसे हमने वहां पे लिया था ए सॉल्वेंट लिया था, बी सॉल्यूट, ठीक है, अब डब्ल्यू ए क्या हमारा? Weight of solvent, W M A ले लो, एम ए मोलर मास किसका? सॉल्वेंट का। अब डब्ल्यू बी क्या है? वेट ऑफ सॉल्यूट, ये ले लो। एम बी क्या है? Weight of, uh, molar mass of solute. ठीक है, अभी यहाँ पे, uh, नंबर ऑफ मोल्स हम निकाल ही देते हैं, यहाँ पे एन की वैल्यू भर देते हैं। एन इज इक्वल टू किसके इक्वल आ गया? N is equal to weight of solute कितना है, ये वाला W B, molar mass solute का कितना है एम बी, ये तो हमने वैल्यू यहां से निकाल ली। ठीक है, वेट ऑफ सॉल्वेंट हमारे पास है, वेट ऑफ सॉल्वेंट कितना है डब्ल्यू ए, ये चीज यूज होगी हमारी, ये यूज और ये चीज, ये तीन चीजें यूज होने वाली हैं। ठीक है, तो अब कैसे निकालेंगे मोलर मास किसका, molar mass M B of solute Using DEPRESSION IN FREEZING POINT, depression in, DEPRESSION IN FREEZING POINT। अब पता हमें, अभी निकाला हमने delta T B is equal to K, sorry T B लिख रहा हूं मैं, delta T F, sorry delta T F is equal to K F into M, ठीक है। Delta T F K F, अब मोलैलिटी, मोलैलिटी की वैल्यू यहाँ पर क्या हमारे पास, number of moles, number of moles क्या है, W B upon M B, W B upon M B multiply by 1000 तो है ही है। Weight of solvent, weight of solvent कहां पे है, ये वाला डब्ल्यू ए, ठीक है। अब यहां से क्या निकालना है, एम बी निकालना है, निकाल लो, ये इधर चला जाएगा, तो ये क्या आ गया, K F into W B into one thousand upon delta T F into W A. ये क्या आ गया हमारा मोलर मास हमने निकाल लिया सल्यूट का, कहां से, DEPRESSION IN FREEZING POINT, जो हमारी COLLIGATIVE PROPERTY है, ठीक है। आज का जो थर्ड COLLIGATIVE PROPERTY थी हमारी DEPRESSION IN FREEZING POINT, hope आपको ये अच्छे से क्लियर हो चुकी होगी। अगर नहीं हुई तो आप एक दो बार दोबारा देखिए वीडियो को, और जब आप दो तीन बार देखोगे तो आपको ये कॉन्सेप्ट आसानी से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो हमारी पहली relative lowering in vapour pressure, elevation in boiling point, और आज ये DEPRESSION IN FREEZING POINT खत्म हो चुके हैं। और अगली हमारी जो, अ, COLLIGATIVE PROPERTY आएगी वो कौन सी होगी, ऑस्मोटिक प्रेशर, ठीक है। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही, हम अगले, अ, लेक्चर में दोबारा हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। Thank you, good bye, take care.